हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं yes bank के बारे में और फाइनली यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है और इस अपडेट का इम्पैक्ट आज के दिन तो पड़ा ही है, लेकिन लॉन्ग टर्म में एक बहुत बड़ा पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। मैं आपको दो तीन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट बताने वाला हूँ। एक रिपोर्ट में बोला गया है बहुत जल्दी जो शेयर है वो आपको मल्टी बैगर बनते हुए नज़र आने वाला है। एक रिपोर्ट में टारगेट बताए गए हैं और एक रिपोर्ट में पूरी तरीके से जो यहाँ पर खबर निकल कर आई है उस पर डिटेल में डिस्कशन हुआ है। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, एंड तक जरूर देखिए सो that सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छे से समझ में आ जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे, कंटेंट अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख पा रहे होगे yes bank के आज के दिन की क्लोजिंग लगभग दो परसेंट के आसपास हुई है। स्पेसिफिकली बात करें तो है one point eight four percent, चौबीस रुपये नब्बे पैसे पर शेयर आज के दिन क्लोजिंग देते हुए नज़र आया है। आज यहाँ पर शेयर में पच्चीस रुपये दस पैसे का हाई भी गया था, यानी कि फिर से शेयर जो है वो ट्रैक पर आ रहा है। कल के दिन भी एक अच्छी तेजी थी, आज के दिन भी अच्छी तेजी है, लेकिन गिरावट जो है हाल फिलहाल में इतनी हुई है कि दो दिन की तेजी से भी अगर आप देखते हो तो पिछले पाँच दिन में जो गिरावट हुई है वो रिकवरी हो नहीं पाई है। पिछले पाँच दिन में लगभग दो परसेंट की गिरावट अभी भी नज़र आ रही है, जिसका मतलब ये है कि पिछला जो वीक निकला है यहाँ से वो काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव देखने को मिला है yes bank के नज़रिए से। देखो, ये बात मैंने आपको जल्दी से बता दी क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारी न्यूज़ के बारे में बात करेंगे, तो डायरेक्टली सबसे पहले मैं आपको एक रिपोर्ट पर लेकर चलता हूं जो कि एनडीटीवी की तरफ से निकल कर आ रही है। Paytm shares jump five percent after deal with Yes Bank to move merchant account. आप सभी को पता होगा पेटीएम बैंक के साथ क्या हुआ। आरबीआई ने कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस निकाले, जो कंप्लायंसेस निकाले थे वो पेटीएम बैंक ने यहाँ पर फॉलो नहीं करे, तो फिर यहाँ से आरबीआई की तरफ से बोल दिया गया कि अब आप ये जो बिजनेस है वो नहीं कर पाओगे और ट्वेंटी नाइन्थ फेब के बाद से आप यहाँ पर कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर पाओगे। उसकी वजह से पेटीएम में कॉन्टीन्यूसली लोअर सर्किट लग रहे थे, कॉन्टीन्यूसली गिरावट हो रही थी। लेकिन फिर एक यहाँ पर न्यूज़ निकल के आई कि yes bank के साथ बातचीत चल रही है कि जो मर्चेंट अकाउंट हैं वो ट्रांसफ़र हो सकते हैं yes bank में। और अब यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि इन दोनों के बीच में डील जो है वो कंफर्म हो चुकी है।
197 Communication and Paytm Payment Bank have also agreed to discontinue various inter-company agreement. ठीक है, तो इन दोनों के बीच में जो इंटर कंपनी एग्रीमेंट चल रहे थे वो भी अब डिसकंटिन्यू हो जाएंगे। आगे अगर हम इसको डिटेल में देखते हैं तो आप यहाँ पर देख पा रहे होगे share of 197 Communication Limited snapped a 3 day fall and jumped 5% on Friday. Continuously गिरावट हो रही थी जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन आज यहाँ पर 5% का अपर सर्किट लगा है क्योंकि यहाँ पर yes bank के साथ जो है वो डील साइन होने वाली है। इसमें जो भी इनके मर्चेंट बैंक अकाउंट्स थे वो सारे के सारे ट्रांसफ़र हो जाएंगे yes bank को। आप यहाँ पर देख पा रहे होगे पेटीएम ने, आ, जो है वो, आ, जो आपको third party application provider licence जो है नेशनल पेमेंट कॉरपोरेशन से भी अप्लाई किया हुआ है और ये भी yes bank और एक्सिस बैंक के कोलेबोरेशन में देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे जैसे कि आप देख पा रहे होगे कि जो पेटीएम का शेयर है वो आज 5% भागा और कहाँ से कहाँ तक शेयर पहुँच चुका है आप इस चार्ट में भी देख पा रहे होगे। तो ये जस्ट मैंने उनके रेफरेंस के लिए दिया है जिनके पास पेटीएम का भी शेयर है अभी इस टाइम पर पोर्टफोलियो में। अब यहाँ पर बात करें तो अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो 14 में से केवल 6 ऐसे एनालिस्ट हैं जिन्होंने बोला है कि आप इस, अ, स्टॉक को बाय कर सकते हो। यहाँ पे पेटीएम बैंक की बात हो रही है और 3 ने रिकमेंड किया है होल्ड कर सकते हो, 5 ने सेल का जो है रिकमेंडेशन दिया है। अब बात कर लेते हैं yes bank की। तो देखो यहाँ पर एक न्यूज़ निकल के आई, yes bank के शेयर्स में तेज उछाल, शेयरों की आज मची है लूट, जाने वजह। यानी कि यहाँ पर इस रिपोर्ट में जो, अ, 2 दिन से तेजी आई है, बहुत बड़ी रैली तो नहीं है, बहुत बड़ी तेजी तो नहीं है, लेकिन हाँ जिस अकॉर्डिंग नेगेटिव माहौल बनाया गया था उसके बाद से जो रिकवरी है वो भी सही मानी जा रही है। अब रिपोर्ट के अनुसार पेटीएम ने यूपीआई के लिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन के लिए अप्लाई किया है। एनपीसीआई को, अ, किए निवेदन में पेटीएम ने yes bank और एक्सिस बैंक के साथ समझौते की बात कही है। मामले की जानकारी रखने वाले लोगों के अनुसार पेटीएम ने जरूरी कागज़ जमा कर दिए हैं, यानी कि ऑलरेडी चीज़ें बहुत ज़्यादा, आ, मतलब प्रोसेस हो चुकी हैं और यहाँ पर yes bank और एक्सिस बैंक का नाम जो है वो अब सामने आ रहा है। और इस डील से जैसे कि मैंने कल आपको बताया था, जो सीईओ का इंटरव्यू था उन्होंने बोला था एक बहुत बड़ा फ़ायदा मिलने वाला है क्योंकि एक बहुत बड़ा क्लाइंट बेस हमें मिल जाएगा। उन्होंने बोला था कि ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है, लेकिन इसके लिए कुछ अप्रूवल्स की रिक्वायरमेंट होती है और वो सारी चीज़ें शायद अब प्रोसेस में पहुंच चुकी हैं। अभी yes bank की तरफ से एक बारी कंफर्मेशन आ जाएगा और एक बारी जिस दिन ये न्यूज़ निकल के आएगी, जब yes bank की तरफ से ऑफिशियल न्यूज़ आ जाएगी तो डेफिनेटली शेयर में एक बड़ी, अ, तेज़ी देखने को मिल सकती है। सीएनबीसी आवाज़ की भी रिपोर्ट दिखा देता हूँ। एनालिस्ट ने क्यों कहा yes bank share मल्टीबैगर बनने वाला है, लेकिन यहाँ पर देखो चीज़ें तो जी ऐसी हैं कि बहुत ज़्यादा सॉर्टेड नज़र आ रही थी अभी तक, लेकिन जिस अकॉर्डिंग चीज़ें बीच में जो इम्पैक्ट कर गई हैं वो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन रेज कर रहा है yes bank के शेयर प्राइस पर। प्रकाश गाबा जो कि एक एक्सपर्ट है और सीएनबीसी आवाज़ के पैनलिस्ट भी है, इन्होंने बोला है कि यहाँ से शेयर जो है वो एक अच्छी खासी रैली दिखा सकता है। शेयर को एक ब्रेकआउट की ज़रूरत है और वो है 29 के आसपास। अगर यहाँ से शेयर जो है 29 क्रॉस कर जाता है और 30 के अबव चला जाता है तो शेयर में एक बहुत बड़ी रैली आने वाले टाइम में बन सकती है। इन्होंने बोला है कि लॉन्ग बॉटम जो पैटर्न है वो बन रहा है अभी शेयर में, जिसकी वजह से एक काफ़ी टाइम लग सकता है इन लेवल्स को अचीव करने के लिए। लेकिन अगर एक बारी ये जो पैटर्न है वो अचीव हो जाते हैं, लेवल्स अचीव हो जाते हैं, तो शेयर यहाँ से एक मल्टी बैगर रिटर्न्स आप सभी को बनाकर दे सकता है। और आपको ये तो पता ही है कि फंडामेंटल्स जो है वो कंपनी के धीरे-धीरे ही सही लेकिन काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो रहे हैं। और यहाँ से अगर आप देखोगे तो चीज़ें जो है वो पहले से थोड़ी सी इम्प्रूव भी नज़र आ रही हैं। लेकिन हाँ, बीच-बीच में आपको ये न्यूज़ मिलती रहेगी, ये सारी चीज़ें चलती रहेंगी। तो अगर आपको इन सारी चीज़ों से थोड़ा सा दूर रहना तो शेयर से आप दूर रह सकते हो, लेकिन आप रिस्क बियर कर सकते हो तो डेफिनेटली रिटर्न्स के चांसेस भी इस पर्टिकुलर स्टॉक में बन रहे हैं। तो ये थी ओवरऑल यहाँ पर कवरेज yes bank के बारे में जो कि मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। I hope आपको वीडियो में दी गई information जो है वो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।